जाती है।
हाँ हाँ।
थोड़ा फोड़ दो आग लगा दो बंद में रख दो मक्का के अंदर।
हाँ हाँ। हाँ। अच्छा
और वो झटका मशीन है वो तार लगाया जाता है और बिजली का अगर कनेक्शन
हम्म, अच्छा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से नए से वीडियो में। जी इस समय आप हमें देख रहे हैं मतलब खेत में। तो खेत में क्या यार, ये पास में हमारे बाबा बैठे हैं और इनको बुला के लाए। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मतलब हमारे खेत में मतलब भिंडी तोरी और और क्या बाबा भैया है लोबिया, हाँ वही है।
लोबिया
और बगल में खेत में देख रहे हैं मक्का है। तो मक्का की यार हम लोग चर्चा कर रहे थे। आजकल मतलब हर गांव में ऐसा मुझे लगता है कि हर गांव में मक्का होगी। और मक्के की एक खासियत ये है कि मतलब इस समय मक्के में वो जो जंगली सुअर होते हैं ना, वो बहुत परेशान कर रहे हैं। तो देख रहे हैं यहाँ मतलब माचा वाचा पूरा बना है, आपको दिखाते हैं मतलब एक बार यार, ये मतलब माचा बना है, देख रहे हैं यहाँ पे हम लोग बैठे हैं। और ये मक्का है भाई, ये मक्का है, ये देख रहे हैं आप, रस्सी जो बंधी है ना, बीच में एक पीपा बंधा है, आवाज़ कर रहा होगा <laughs> आपको। अंदर मतलब वहाँ तो जा नहीं सकते क्योंकि मतलब रात में भाई अंधेरा रहता है, तो अंधेरा रहेगा तो भाई वहाँ कैसे जाएंगे। तो हाँ हाँ, हो सकता है कि जानवर जानवर इंसान पे ही कहीं फायर कर दें।
हो सकता है जानवर हम पर दाब कर दे। हाँ।
<laughs> तो हम बाबा से मतलब ये पूछ रहे हैं कि इसका कोई उपाय नहीं है कि ताकि जंगली सुअर मक्का में ना आए? बताओ बाबा, कोई जुगाड़ हो तो।
जुगाड़ यही है बस गोला लाना होगा।
कौन सा? हाँ, तो गोला कैसे रखना पड़ेगा बताओ।
गोला रखना पड़े आधा समूचे कंडा में आग नहीं लगाई जाती है।
हाँ हाँ।
थोड़ा फोड़ दो आग लगा दो बंद में रख दो मक्का के अंदर उसके पीछे गोला की बाती रख दो।
हाँ हाँ। हाँ। अच्छा। हाँ।
वो जब आएगी सुलगते सुलगते तो एकदम अचानक में दगेगी।
हाँ। अच्छा अच्छा।
उसकी लिमिट है सवा घंटा।
अच्छा अच्छा।
हाँ ऐसे फिर आधे आधा आधा कंडा में आगी लगाइए उसके पीछे एक कंडा रखिए उसके पीछे फिर गोला रखिए उसकी लिमिट है ढाई घंटा की।
हाँ हाँ हाँ। हाँ हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा।
तो जब ये धोखा में दगेगा अगर जानवर खेत में है तो भगेगा फिर आएगा नहीं।
हाँ। <laughs> बगिया क्या कहिए, ये कहिए भैया इधर मत जाना।
हाँ यहाँ शिकारी लोग रहते हैं।
<laughs> अच्छा, मतलब बाबा आप समझ रहे हैं, अगर समझ ना पाए तो मैं आपको बता दूं एक बार।
हाँ।
मतलब मेरे बा, बाबा जी का कहना है कि मक्का के अंदर एक कंडा लाओ, ठीक है, कंडे को एक तरफ से मतलब जला दो।
नहीं हाँ हाँ
हाँ बाबा ऐसे तो है, एक तरफ से जला दो और दूसरी तरफ गोला रख दो।
हाँ
मतलब जब जलते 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 आएगा तो एकदम से जब फटेगा, अगर जानवर अंदर होंगे तो एकदम से भागेंगे, हाँ चौंक जाएंगे कि क्या हुआ, तो दोबारा आएंगे कि नहीं आएंगे?
हाँ हाँ भागेंगे हाँ हाँ नहीं आएंगे।
ये मतलब एक बार प्रयोग किया होगा नहीं बाबा?
हाँ हमने जो एक परीक्षण किया है इसी मक्का हम बई थी या इधर रामस्वरूप तेली पर से खेत करते थे हम तो उसी में मक्का बोते थे हम रखाते थे।
कहाँ पे? अच्छा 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 अच्छा। हम्म, हाँ हाँ हाँ
जो पड़ोसी लोग थे हम ये काम करके घर चले आते थे तो पड़ोसी लोग हमसे पूछते कि थे कि यार रात में तुम फायरिंग करते हो और रात भर सोते रहते हो।
हाँ। <laughs> फायरिंग वायरिंग मत करना बाबा, पकड़ जाओगे।
हाँ हाँ।
<laughs> बाबा जी की सरकार है।
नहीं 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 वो लोग यही सोचते थे कि ये फायरिंग करते हैं।
कि वो फायरिंग करते हैं हाँ
हाँ लेकिन हम ये गोला कहीं ग, ये गरिया छोटी होती है शादी विवाह में कहीं ये गरिए में कंडा धर के वो गोला की बाती रख दी टुड़का करके कहीं पीपा पर रख दिया तो एकदम अचाका में दगा तो पीपा भड़बड़ाता है कैसे के?
हाँ हाँ। हाँ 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 हाँ। हाँ मतलब ऊपर तक आओ जा सके जाए हाँ बाबा हाँ।
हाँ हाँ। और गरिया में रखोगे तो दगेगा तो एकदम आवाज़ गोली कैसी होगी गरिया फूटेगा उसके टुकड़ा पर।
<laughs> बाबा और हमका एक सुनने में आ रही है एक मशीन आई है मतलब अभी नई यहाँ झटका मशीन का कहते हैं। कोई है मशीन?
काहे के लिए?
मतलब जानवर या कोई आसपास खेत के ना जाए पे ऐसे लगा दे और चारों तरफ़ से वो थोड़ी करंट आवत है।
अब वो झटका मशीन है वो तार लगाया जाता है और बिजली का अगर कनेक्शन है तो उसमें अर्थिंग दे दो।
हम्म, अच्छा। हाँ। अच्छा अच्छा।
तो अगर कोई गाय है सुअर है या लील गाय है कोई जानवर आया अगर उसके टच हो गया तार तो वो करंट मारती है करंट मारने में वो खुद दूर हट जाता है।
हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ ये है।
तो भाई मतलब वैसे झटका मशीन की बात करूँ तो थोड़ा ज़्यादा पैसा खर्च होगा ना बाबा?
हाँ
तो अपना अगर देसी अपनाऊं अगर मतलब थोड़ा सा अगर मतलब लाभदायक हो तो एक बार प्रयोग करके देख लो कहाँ जाता है ज़्यादा ज़्यादा पैसा ना खर्च है ना वो?
हाँ। नहीं साठ रुपए की बात है।
साठ रुपए की बात है और मतलब साठ रुपए की बात है, साठ रुपए खर्च करो, आराम से खटिए पे लेटो।
साठ रुपये तीन दिन काम करेंगे।
मतलब आप देख रहे हैं यहाँ पे खटिया मचान पे पूरा तरीके से बनाई है और देख रहे हैं टांग के रखा है और इसी पे हम बैठे हैं। इधर मतलब हमारा खेत है तो हम लोग यहीं पे बातें कर रहे थे तो इसमें बातें हो गई थी कि यार इसमें मतलब मक्के में बहुत परेशानी होती है मतलब जानवर रात को खाते हैं और बहुत नुकसान कर देते हैं।
नहीं तो इसमें साठ रुपए में ऐसी कोई बड़ी बात नहीं सत्तर रुपए क्वार्टर पे सका तो साठ रुपया नहीं खर्च कर सकत।
नहीं कहीं वो इनकी है दुर्गेश करी।
हाँ
तो भाई अगर ये आपकी भी मक्का हो और या कोई अन्य फ़सल हो तो एक बार आजमाओ यार मतलब देसी जुगाड़।
हाँ हाँ।
क्यों बाबा? तो भाई आप एक बार बैक कैमरे से दिखा देते हैं कि कैसा क्या माहौल है, यहाँ का नज़रिया है, बड़ा अच्छा है, इस समय शाम के टाइम हो गया है। बैक क्या मैं फ्रंट ही कैमरे से आपको दिखा देता हूँ एक बार ही। देख लीजिए। मतलब अभी माचे पे खड़े हैं तो ऐसा नहीं लग रहा है, लेकिन फिर
अब इंसाल खुशहाल मामला है फ़सल चारों तरफ़ है।
हाँ फ़सल खुशहाल मामला है, फ़सल चारों तरफ़ है। फ़सल का बाबा बहुत फ़सल है, मक्का खूब है।
हाँ हाँ मक्का खूब है मूंगफली है मक्का है उड़द है।
हाँ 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 हाँ। तो भाई आप देख लिया तो इसका ये नज़रिया है और ये नज़रिया से हम लोग मतलब आए थे यहाँ पे और बैठे थे, बातें कर रहे थे तो हमने कहा एक चलो बाबा की राय है कुछ तो आप लोगों को भी बता देते हैं, आपका भी थोड़ा सा भला हो जाएगा। ठीक है भाई, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान। क्यों बाबा?
हाँ हाँ चलना चाहिए।
आज ये नारा चलना चाहिए ना?
भारत भारत का यही नारा है।
ठीक भाई, बाय बाय। भारत का यही नारा है, जय जवान जय किसान।